हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सभी। आज का जो वीडियो है वो खासकर जो पीजी के स्टूडेंट्स हैं, एक चाहे वो ICDEOL से है चाहे वो private है, उनके बहुत सारे कमेंट्स आए थे कि उनको जो है एक तो login करने में प्रॉब्लम आ रही है और दूसरा बहुत सारे स्टूडेंट्स की क्वेरी थी कि examination form जो है वो फिल हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं। तो एक बात यूनिवर्सिटी ने क्लैरिफाई की है कि जिन्होंने registration form फिल किया है, जो पीछे भरे जा रहे थे, चाहे वो ICDEOL के थे चाहे वो regular स्टूडेंट्स थे, वही examination form को फिलअप कर सकते हैं। तो इसमें मैं registration form को कैसे फिलअप करना है जिन्होंने फिल नहीं किया है उसका भी प्रोसेस बताऊंगा और examination form कैसे फिल करना है उसका भी मैं प्रोसेस बताऊंगा। तो अभी न्यूज़पेपर में भी ये आया था, कल के न्यूज़पेपर में, कि जो ICDEOL के विद्यार्थियों को पहले अपना पंजीकरण करना होगा, उसी के बाद वो जो है वो रजिस्टर कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपने HPU यूनिवर्सिटी की जैसे ही साइट खोल ली और इसको मैं मोबाइल फ़ोन से बना रहा हूँ ताकि आपको इससे हेल्प मिल सके, क्योंकि मैक्सिमम जो स्टूडेंट्स हैं वो मोबाइल फ़ोन का यूज़ करते हैं फॉर्म को फिलअप करने के लिए। तो यहाँ पे आपके पास नीचे इंटरफेस आ रहे हैं, कुछ नोटिफिकेशन आ रही है जिसमें click here for to fill the UG examination form fresh student 2021-22। तो इसमें जो पीजी के स्टूडेंट्स थे उनकी कुछ प्रॉब्लम चली हुई है, तो ये फॉर्म जो है वो फिलअप अभी नहीं हो रहा है। उसके बाद जो है वो click here to fill the PG course examination form, ये जो आपका सेकंड वाला ऑप्शन है इस पे आ रहा है, तो आपने इस पे क्लिक करना है। अब आपके पास यहाँ पे तीन ऑप्शन ओपन हो रहे हैं। फर्स्ट है regular and private college students to fill the RME registration form through click here for new registration दो फोर सेशन 2020 21 22। ये उनके लिए है जिन्होंने अभी registration form जो है वो फिलअप नहीं किया है। तो ये उनके लिए भी ज़रूरी है जो regular स्टूडेंट्स है कॉलेज के, एमए कर रहे हैं, पीजी कर रहे हैं, और जो ICDEOL वाले स्टूडेंट्स हैं उनके लिए भी ज़रूरी है, है ना। तो इसके बिना नहीं होगा, क्योंकि जो registration form है वो बीए वालों का तो ऑलरेडी है जिन्होंने बीए HPU यूनिवर्सिटी से किया, लेकिन फिर भी इस फॉर्म को फिलअप करना होगा, वो मैं आगे बताऊंगा कैसे फिलअप करना है। सेकंड है HPU regular and ICDEOL students to fill RME registration form using their admission user ID and password through this link. तो ये HPU में जो regular एमए कर रहे हैं और जो ICDEOL के स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने RME पे registration form फिल कर दिया है, वो यहाँ पे क्लिक करेंगे।
तीसरा है click here to fill the PG first semester fresh examination form only who already filled the RME registration form. तो तीसरा उनके लिए है जो कि ऑलरेडी एग्जामिनेशन आरएमई पे जो है वो registration form फिलअप कर चुके हैं। तो हम फर्स्ट स्टेप पे चलते हैं। एक मेरे पास स्टूडेंट्स है, उसका मैं करके दिखाता हूँ आपको कि कैसे आपने फिल करना है। तो ये उनके लिए है, चाहे वो कॉलेज का है चाहे वो यूनिवर्सिटी का स्टूडेंट है। तो इस पर आपने जैसे ही क्लिक किया तो यहाँ पे आपके पास यूजी पीजी दो ऑप्शन है। तो पीजी पे आपने क्लिक करना है क्योंकि इसने अभी अपना REGISTRATION नहीं भरा है। फिर आपके पास अगेन नीचे दो ऑप्शन आते हैं, HPU regular and ICDEOL students to fill RME registration form for PG course using their admission user ID and password through this link for session 2020 21 22। तो ये HPU के REGULAR स्टूडेंट्स और ICDEOL के स्टूडेंट्स जो है वो फिल करेंगे RME registration form. अपना जो एडमिशन यूज़र आईडी मिला होगा, जब आपने ICDEOL का फॉर्म भरा होगा तो आपको एक यूज़र आईडी और पासवर्ड मिला होगा। पासवर्ड आपका डेट ऑफ बर्थ होता है और एक आपको यूज़र आईडी मिला होगा। उसको login करके यहाँ पे आप यहाँ पे login कर सकते हैं और registration form जो वो फिलअप कर सकते हैं। और जो यूनिवर्सिटी के REGULAR स्टूडेंट है उनको भी यूज़र आईडी और पासवर्ड मिला होगा तो वो भी यहीं से login करेंगे। अब जिन्हों जिनको जो कॉलेज के हैं या जो फ्रेश एडमिशन लेना चाहते हैं, private एमए करना चाहते हैं, उनके लिए सेकंड वाला ऑप्शन है click here to new registration for session twenty nineteen twenty twenty one twenty and twenty one and twenty one twenty two. तो उन्नीस बीस, बीस इक्कीस और इक्कीस बाईस के जो स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने अभी REGISTRATION नहीं किया है, जो एडमिशन लेना चाहते हैं, वो यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं, चाहे वो बीए के हैं चाहे वो एमए के हैं। तो आपने यहाँ पे यूजी सेलेक्ट करना है और जो पीजी के हैं उन्होंने पीजी सेलेक्ट करना है। तो इस तरह से आप जो है इसको फिलअप कर सकते हैं। अब मैं करता हूँ सेकंड वाले ऑप्शन पे, तो ये मेरे पास इस तरह से खुल जाएगा इंटरफेस। अब यहाँ पे मैंने डिग्री टाइप सेलेक्ट करना है कि कौन सी डिग्री में मैंने एडमिशन लेना, तो ये यूजी है, ये पीजी है, तो मैंने पीजी का फिल करना है। अब यहाँ पे फिर ऑप्शन पूछ रहा है कि PG direct from second semester, जो कि फर्स्ट सेमेस्टर नहीं कर रहे हैं, डायरेक्ट सेकंड में एडमिशन ले रहे हैं, उनके लिए ये है। सेकंड ऑप्शन है REGULAR PRIVATE ICDEOL as fresh start from first semester, जो फर्स्ट सेमेस्टर से स्टार्ट करना चाहते हैं REGULAR PRIVATE और ICDEOL के स्टूडेंट्स, वो सेकंड पे क्लिक करेंगे। थर्ड पे ICDEOL के जो जनवरी का जो बैच है वो थर्ड पे क्लिक करेंगे। तो मैंने सेकंड पे क्लिक कर दिया, REGULAR PRIVATE ICDEOL students, ठीक है। इसके बाद आपने अपना सेशन सेलेक्ट कर लेना है, मैं जस्ट डेमो बता रहा हूँ, फिर आपने इसको फिल कर लेना है। यहाँ पे आपका नाम आ जाएगा, जैसे ये मैंने नाम भर दिया जितेंद्र। फिर इसका जो मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट में आपका नाम है, नाम आपका एडिटिंग नहीं होगी, ये ध्यान रखना है आपने। तो मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट में जो आपका नाम है वही आपने फिलअप करना है। उसके बाद पिता का नाम आ गया, वो मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट में जो है, ठीक है, हिंदी और इंग्लिश में दिया है तो आप इंग्लिश में ही फिल कीजिए, हिंदी में आपको फिल करने की ज़रूरत नहीं है, उसका कोई भी इशू नहीं है। फिर आपका डेट ऑफ बर्थ है, तो यहाँ पे आपने कैलेंडर सेलेक्ट कर लिया डेट ऑफ बर्थ का, तो फॉर एग्जांपल पाँच है किसी की, ठीक है, पाँच मंथ जो है वो एट्थ है, तो यहाँ पे आपने सेलेक्ट कर लिया इस तरह से। और ईयर कौन सा है, मान लो 2021, 2001 है तो 2001 आपने सेलेक्ट कर लिया। तो इस तरह से आपकी डेट ऑफ बर्थ आ जाएगी जो आपकी है एज it is वो आपकी यहाँ पे आएगी। आधार नंबर है आपके पास तो फिल करिए। मोबाइल नंबर आपका ठीक फिल फिलअप होना चाहिए, क्योंकि इसमें फिर प्रॉब्लम आती है, आपको कई बार पासवर्ड रिकवर करना होता है तो मुश्किल आ जाती है। ईमेल आईडी ये भी ठीक आपने भरनी है। इसके बाद कैपेसिटी कौन सी है, REGULAR है, ICDEOL है, PRIVATE है, तो मान लो कोई ICDEOL से है तो ICDEOL आ जाएगा, और REGULAR है अगर कॉलेज से तो REGULAR आ जाएगा। अब REGULAR के लिए यहाँ पे आ जाएगा कॉलेज, ठीक है, तो अगर ICDEOL से भरेंगे तो यहाँ पे कॉलेज सेलेक्ट नहीं करना है आपने, सिर्फ ICDEOL शिमला आएगा, है ना, यहाँ पे ICDEOL शिमला। और PRIVATE है तो PRIVATE का PRIVATE शिमला आएगा सिर्फ। फिर आपने कोर्स सेलेक्ट कर लेने हैं कि किस में आप कर रहे हैं एमए, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने सेलेक्ट कर लिया REGULAR कैंडिडेट का, तो यहाँ पे कॉलेज से कर रहा है, डिपार्टमेंट से, यूनिवर्सिटी से कर रहा होगा तो डिपार्टमेंट आएगा, कॉलेज से कर रहा है तो कॉलेज आएगा। यहाँ पे चंबा कॉलेज है इसका, चंबा कॉलेज कौन सा है, बहुत सारे कॉलेज है, तो इसमें government degree college Chamba. Course कौन सा है इसका, किसमें एमए कर रहा है, ये एमए हिस्ट्री में कर रहा है, क्योंकि चंबा कॉलेज का अगर मैंने सेलेक्ट किया तो यही कोर्स आएंगे आपके, क्योंकि चंबा में यही कोर्स अवेलेबल है। और अगर यही PRIVATE सेलेक्ट करेगा तो बहुत सारे कोर्स जो है वो आपके लिस्ट में आ जाएंगे, क्योंकि PRIVATE जो है वो आपके पास जो है वो काफ़ी सारे कोर्स अवेलेबल रहते हैं, ठीक है। तो इसमें सारे के सारे एमए लगभग इसमें आ गई जब PRIVATE हमने सेलेक्ट किया। तो मैं REGULAR सेलेक्ट करूँगा, कॉलेज डिग्री कॉलेज चंबा आ गया, डिग्री कॉलेज चंबा आ गया। इसके बाद कोर्स आ गया आपका, मान लो एमए हिस्ट्री है, मेल फीमेल पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपने अपना पोस्टल एड्रेस भरना है, परमानेंट एड्रेस, और फिर यहाँ पे अगर सेम है तो सेम एज परमानेंट कर देना है आपने, क्योंकि मैक्सिमम का सेम ही होता है। क्या आप पहले से हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय में पंजीकृत है या नहीं है, तो क्योंकि आपने जिन्होंने भी ये हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी से की हुई है वो ऑलरेडी रजिस्टर है, तो उनको जो है वो दोबारा से रजिस्टर होने की, बस इस पर अपने अपने अपनी डिटेल देनी है। तो क्योंकि आपने बीए अगर HPU से की है, जिन्होंने बाहर से की है वो नो आएगा, उनका नया RGISTRATION नंबर बनेगा, और जिन्होंने HPU से की है वो यस आएगा, और जो माइग्रेटेड स्टूडेंट है उनका भी नो आएगा क्योंकि वो माइग्रेट हो चुके हैं, उनको दोबारा से माइग्रेशन करवानी पड़ेगी और फिर यहाँ पे रजिस्टर होना पड़ेगा। तो यस करा आपने कि क्योंकि मैक्सिमम जो है वो HPU से ही बीए की हुई है। Are you register in Himachal Pradesh University before 2017, 2017 से पहले आप रजिस्टर हुए हैं, हाँ या ना, ठीक है। तो जिनका 2017 से पहले का RGISTRATION है वो यस, जिनका नहीं है वो नो। फिर आप यहाँ पे अपना RGISTRATION नंबर डालेंगे तो RGISTRATION नंबर आपका जो है इस तरह से होगा, जैसे एक कैंडिडेट का है 18 सी बी है, सी बी मतलब इसका कॉलेज का नाम है, चंबा कॉलेज का स्टूडेंट है, और एक डिजिट होगा यहाँ पे 73। इसको फिर आपने वेरीफाई पे क्लिक करना है, तो ये वेरीफाई करेगा फिर आपका यहाँ पे कि आपका ये सही है या नहीं है। इसके बाद आपने हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी आ गई, आपका कैटेगरी सेलेक्ट कर लेनी है, जनरल कैटेगरी है या जो भी है एस टी एस सी। इसके बाद मीडियम कौन सा रखना है आपने, इंग्लिश है, हिंदी है। इसके बाद डिसेबिलिटी है अगर तो यस करना है, नहीं है तो नो करना है। इसके बाद ये वैल्यू डालनी है और सबमिट कर देना है। सबमिट करने के बाद फिर आपने ध्यान रखना है यहाँ पे आपको एक यूज़र आईडी और पासवर्ड जनरेट होगा, वो एक मैं कैंडिडेट का करके दिखाऊंगा किस टाइप का यूज़र आईडी होगा। यूज़र आईडी और पासवर्ड, फिर आपका उससे आपने आगे जो examination form है उससे आपने login करना है, ठीक है। तो एक नंबर आपको जनरेट होगा और जो डेट ऑफ बर्थ होगी वो आपका पासवर्ड कंसीडर होगा। इसके बाद आपने सेकंड स्टेप पे बेसिक डिटेल आपने भर दी। इसके बाद एजुकेशन एंड डॉक्यूमेंट डिटेल भर देनी है। सेकंड वाला स्टेप आपका यहाँ पे देखिए, तो यहाँ पे आपके जो मैट्रिकुलेशन प्लस टू का सर्टिफिकेट उसको क्रॉप कर लेना है। एक साइज़ मांगा होता है कि इतने साइज़ में चाहिए, उसको एक, एक ऐप आती है उससे आप क्रॉप कर सकते हैं। सिग्नेचर भी आपने क्रॉप कर लेने जिस साइज़ में मांगे हैं, जिस फॉर्मेट में मांगे हैं, और फ़ोटो भी आपने क्रॉप कर लेनी है। तो दिक्कत अपलोड करने में तब आती है जब आपके प्रॉपर साइज़ में नहीं होते हैं। और कैफेटेरिया से करवा रहे हैं तो आपने खुद बैठ के करवाना है, क्योंकि कैफेटेरिया वाले बहुत सारी गलतियां करते हैं और फिर बाद में एडिटिंग नहीं होती है। एप्लीकेशन समरी इसको चेक करना है आपने कि आपने जो डिटेल भरी है वो सही है या नहीं है। उसके बाद पेमेंट के ऑप्शन में आपने जाना है। जब आप कंफर्म हो जाए कि मेरी जो डिटेल है वो सही है या नहीं है, फिर आप एडिटिंग बैक जा सकते हैं, एडिट कर सकते हैं। जब पेमेंट कर दिया और सबमिट कर दिया फिर आपकी एडिटिंग नहीं होगी। तो ये हो गया आपका उनके लिए जिन जिन्होंने ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन, रजिस्ट्रेशन, RGISTRATION करवाया हुआ है, सॉरी, और जिन्होंने नहीं करवाया हुआ है उनका नो करना है और फिर आगे जो है वो उनको जनरेट होगा registration form. R M E site पे जाके आप कर सकते हैं फिर उसको सर्च। तो ये हो गया हमारा, अ, इस तरह से आप पहले रजिस्टर करेंगे। अब हम दोबारा से चलते हैं। सिंपली आप जो है अब जिनको दिक्कत आ रही है, अगर इस साइट पे आप नहीं जाते तो सिंपली आप HPU PG login करेंगे, HPU PG exam login 2021, तो आपके पास ये ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो फिर से आपके पास ये तीन ऑप्शन आ गए। ठीक है, तो पहले पे तो हमने पहले पे आपको बता दिया कि इस तरह से करना है। अब हम सेकंड वाले ऑप्शन पे, थर्ड वाले ऑप्शन पे चलते हैं। जिन्होंने REGISTRATION करवा लिया हुआ है, फर्स्ट वाला स्टेप फिल कर लिया हुआ है और उन्होंने एग्जामिनेशन फॉर्म भरना है, या आपका जिनका ऑलरेडी रजिस्टर है जो स्टूडेंट्स, उन्होंने कोई अपनी फ़ीस सबमिट करनी है या कोई चेंज करना है तो वो कैसे करेंगे। तो यहाँ पे एग्जामिनेशन फॉर्म फिल करने के लिए फिर आप यहाँ पे जाएंगे REGULAR डायरेक्ट। तो यहाँ पे मेरे पास एक स्टूडेंट का यूज़र आईडी है, इसको आप वैल्यू को डालेंगे तो आप login हो जाते हैं। तो ये एक स्टूडेंट है, इसका कुछ क्वेरी थी कि ये login नहीं कर पा रहा था, तो यहाँ पे इनका डिटेल पूरा आ गया। पर्सनल इन्फॉर्मेशन इसमें मैं नहीं जाऊँगा, ये सारे के सारे आपकी डिटेल आ जाएगी, आपका नाम पता जो भी है, कॉलेज, फेल, मेल फीमेल, और यहाँ पे नीचे आपका जो है अपडेट कर सकते हैं आप इसको, अगर इसमें कोई इन्फॉर्मेशन में आपने चेंज करना है तो आपका अपडेट हो जाएगा। और अपडेट करने के बाद ये वैल्यू डाली आपने और फिर आपने नेक्स्ट स्टेप पे मूव किया। इसके बाद अपलोड डॉक्यूमेंट, यहाँ पे सिग्नेचर है आपके, फ़ोटो है और डॉक्यूमेंट है, इसमें कोई अगर आपने चेंज करना है तो यहाँ पे आपका अपडेट हो जाएगा। एग्ज़ाम डिटेल है आपकी प्रीवियस, और यहाँ पे आपकी सब्जेक्ट डिटेल आ जाएगी, तो ये सब्जेक्ट डिटेल आ गई। जिन्होंने एग्जामिनेशन फॉर्म नहीं भरा है, मान लो आपने कोर्स सेलेक्ट किया एम ए हिस्ट्री, तो एम ए हिस्ट्री के जो भी कोर्स है थर्ड सेमेस्टर में वो सारे लिस्ट में आ जाएंगे। तो मान लो छः कोर्स है, छः में से आपको चार पढ़ाए गए हैं, ऑप्शनल है दो, तो यहाँ पे आपका चेक बॉक्स है, आपने उस पर टिक करते जाना है। ठीक है, मान लो चार आपने ये इन्होंने क्योंकि सिलेक्ट कर दिए हुए हैं, चार कोर्स इन्होंने पढ़े हैं एम कॉम में, तो इन्होंने सेलेक्ट कर दिए ऑलरेडी, तो यहाँ पे आप सेलेक्ट करते जाएंगे जो भी आपने पढ़े हैं और सेव ऑल करते जाएंगे। और फिर बैक एंड एडिट, अगर आपने कोई गलत भरा है तो बैक कर सकते हैं, एडिटिंग कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट स्टेप पे आप मूव कर गए, सब्जेक्ट डिटेल के बाद नेक्स्ट पे गए तो एप्लीकेशन समरी आ गई, उसमें पूरी की पूरी डिटेल आपकी एक साथ आ जाएगी। और यहाँ पे आपने ध्यान रखना है कि जो आपने सब्जेक्ट भरा है, जो आपने सेंटर भरा है, जो आपकी डिटेल है वो एज़ पर रिकॉर्ड है। उसमें फिर आप जब पेमेंट वाले ऑप्शन पे जाएंगे तो यहाँ पे आपका पेमेंट आ जाएगा। तो ऑनलाइन आप ऑनलाइन पे क्लिक करेंगे और फिर नेक्स्ट पे मूव करेंगे तो आपके पास ऑनलाइन का ऑप्शन आ जाएगा। आप क्रेडिट या डेबिट कार्ड से ऑनलाइन कर सकते हैं। और फिर लास्ट स्टेप है आपका फॉर्म को सबमिट करना, और सबमिट अगर हो गया तो फिर आपकी जो है वो कोई भी इंफॉर्मेशन चेंज नहीं होगी। REGULAR स्टूडेंट्स की कॉलेज से हो सकती है और ICDEOL वालों को दिक्कत आ सकती है, उनको कॉलेज यूनिवर्सिटी जाना पड़ सकता है। तो ये कुल मिलाकर सेवन स्टेप है। पर्सनल इन्फॉर्मेशन पहला, दूसरा अपलोड डॉक्यूमेंट, तीसरे में एग्ज़ाम डिटेल प्रीवियस, चौथे में आपका सब्जेक्ट डिटेल जो आप भरने हैं आपने, फिर एप्लीकेशन समरी और इसके बाद पेमेंट और लास्ट में आपका सबमिट एग्जामिनेशन फॉर्म। तो इस तरह से आप कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आपका हो गया एमए का, जो जिन्होंने नया फॉर्म भरना है अभी, ठीक है। Click here to fill PG semester fresh examination form only who already filled the RME form. तो ये स्पष्ट किया है कि जो आरएमई फॉर्म जिन्होंने फिल किया है वही इसमें कर सकते हैं। HPU regular and ICDEOL student to fill RME registration form from using their admission user ID। तो सेकंड पे अगर आप क्लिक करेंगे, कोई इन्फॉर्मेशन चेंज करना है तो यहाँ पे भी इसी तरह से आपका यही यूज़र आईडी जो है वो आपका खुल जाएगा। तो ये वैल्यू आपने डाली, इसमें कुछ दिक्कत आ रही है लेकिन आप इसको ओपन कर सकते हैं। ठीक है, तो इस पर कुछ दिक्कत आ रही है, लेकिन आप जो सेकंड जो आपके लिए स्टेप इंपॉर्टेंट है, फर्स्ट वाला रजिस्टर करना है और दूसरे पे आपने अपना एग्जामिनेशन फॉर्म जो है उसको फिलअप करना है। तो आई होप इससे आपको हेल्प मिली होगी। कोई आपकी क्वेरी, कोई क्वेश्चन हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं और केयरफुली फॉर्म को फिल करिए, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स जो है वो ये पूछते हैं कि आ, उनकी गलतियाँ उसमें रह जाती हैं। और private स्टूडेंट्स जो है वो अपनी एलिजिबिलिटी चेक कर लें। फोर्टी परसेंट आपके एग्रीगेट होने चाहिए, फोर्टी फाइव परसेंट एग्रीगेट होने चाहिए, फोर्टी परसेंट पर्टिकुलर सब्जेक्ट में होने चाहिए और private S T S C और गर्ल्स स्टूडेंट्स के लिए है, बाकी ICDEOL से जो है वो फॉर्म को फिलअप करेंगे। थैंक यू वेरी मच, धन्यवाद।